तो आज हम देखेंगे This is Jody's fawn की समरी। यह कहानी Marjorie Kinnan Rawlings के द्वारा लिखी गई है। कहानी की शुरुआत में हम जॉडी नामक छोटे बच्चे को फ़ोन, जो कि हिरन का बच्चा होता है, के बारे में सोचते हुए देखते हैं, जो कि अपने पिताजी के पास जाता है जो बिस्तर पर आराम कर रहे होते हैं, क्योंकि उसके पिताजी को हाल ही में सांप ने काट लिया था। और जिस फ़ोन के बारे में जोडी सोच रहा था उसी की माँ जो Doe होती है के लीवर और हार्ट को यूज़ करके उसके पिता की जान बचाई गई थी। जिस पर जॉडी उनसे जाकर पूछता है कि पिताजी क्या हम उस फ़ोन को जंगल से यहाँ ला सकते हैं, क्योंकि अब वह बिल्कुल अकेला हो गया है। जिसके बाद उसके पिताजी उसको परमिशन दे देते हैं। परमिशन लेने के बाद वह अपनी माताजी के पास जाता है और वहीं पे आए हुए डॉक्टर विल्सन भी उस बात से एग्री कर जाते हैं। तो फिर जो माताजी होती हैं वो जॉडी को परमिशन दे देती है। फिर जॉडी अपनी माँ से बोलता है कि शाम होने से पहले वह घर पे वापस लौट आएगा। फिर जॉडी मिलविल व्यक्ति के साथ उसके घोड़े पर पीछे बैठकर वहाँ से चला जाता है और फिर वह मिलविल से बोलता है कि क्या आपको लगता है कि वह फ़ोन अभी भी वहीं होगा, क्या आप उसको ढूंढने में मदद करोगे मेरी? फिर वह दोनों नॉर्थ की तरफ कट ले लेते हैं। तभी जॉडी मिलविल से बोलता है कि आप मुझे यहीं पे उतार दीजिए, क्योंकि वह जगह अब ज़्यादा दूर नहीं है और मैं यहाँ से पैदल ही आगे का सफ़र तय करूँगा। जॉडी जो मिलविल होता है वो जॉडी से बोलता है कि मुझे डर लग रहा है कि कहीं तुम्हें भी सांप ना काट ले। जिस पर जॉडी कहता है कि आप मेरी चिंता मत करिए, मैं अपना ध्यान खुद रख लूँगा। जब जॉडी घास को हटाकर आगे बढ़ता है तो एक बड़ा सा शिकारी पक्षी वहाँ पे उड़ता हुआ आता है और Doe के शरीर को खाने लगता है। साथ ही जॉडी यह भी नोटिस करता है कि यहाँ पे बड़ी कैट्स आई थी और उन्होंने भी Doe के शरीर को खाया था। फिर वह कोशिश करता है कि सैंड पे वो Faw के निशान ढूंढे, लेकिन ऐसा वहाँ पे उसे कुछ नहीं मिलता क्योंकि पिछली रात बारिश आई थी और सारे निशान जो थे वो मिट चुके थे। बहुत ढूंढने पे भी जॉडी को फ़ोन नहीं मिलता। तभी जॉडी को एक मूवमेंट महसूस होती है और फ़ोन तभी लिफ्ट करता है अपना फेस, जिसके बाद वो हिल रहा होता है लेकिन वो उतना भागने की कोशिश नहीं कर रहा होता है। जॉडी उसको आराम से विस्पर करके बोलता है ये मैं हूँ और उसको अपनी बाहों में उठा लेता है। फिर जॉडी फ़ोन को लेकर वहाँ घासों में से निकल रहा होता है और वो महसूस करता है कि स्किन जो है इस फ़ोन की वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है और, और उसमें से घास की खुशबू भी आ रही है। जिसके बाद जॉडी फ़ोन को लेकर वहाँ से चलने लगता है। साथ ही उसे डर होता है कि ये जो फ़ोन है वो किक ना मार दे और कहीं ब्लीड करना ना शुरू कर दे।
तभी जॉडी उसको साफ साफ जगह से निकालते हुए रास्ते पे आता है। जॉडी को भी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रही थी क्योंकि वो बहुत ही भारी था फ़ोन, और जॉडी चाह रहा था कि कहीं उस फ़ोन को नुकीली मतलब जो घास होती है वो ना लग जाए। तभी जॉडी को दिमाग में एक बात आती है कि ये जो फ़ोन है इसने मेरे को एक्सेप्ट कर लिया है मुझे अपने आप को प्रोटेक्शन देने के लिए। जॉडी जो होता है किसी तरीके से कोई निशान जो होते हैं उनको फॉलो करते हुए रोड की तरफ आ जाता है जो कि उसके घर की तरफ जाते हैं। तभी जॉडी को एक ख्याल आता है जो कि उसके फादर बता रहे थे कि अगर आप किसी फ़ोन को कैरी करते हो तो वह भी आपको फॉलो करने लगता है। जॉडी भी वैसे ही करता है, जिस पर फ़ोन वोम्बल करता हुआ उसको फॉलो करने लगता है, जिस पर जॉडी को बहुत ही अच्छा लगता है। लेकिन थोड़ी देर में जॉडी उस फ़ोन को दोबारा कैरी करने लगता है। थोड़ी दूर चलने पर जॉडी जो होता है उसको पेन सा महसूस होता है, जिस पर वह दोनों रुक जाते हैं। तभी फ़ोन उसको फॉलो करता है। साथ ही जॉडी फ़ोन को दोबारा से उठाकर चलने लगता है, क्योंकि जो घर का डिस्टेंस था वो ज़्यादा दूर नहीं रह गया था। जॉडी जो था वो अब तक पसीने में बहुत ज़्यादा भीग चुका था, लेकिन तभी एक ठंडी हवा का झोंका चलता है जिससे जॉडी को बहुत ही अच्छा महसूस होता है। साथ ही जॉडी सोचता है कि जब वह घर जाएगा तो वो आगे चलेगा और फ़ोन उसको मतलब फॉलो करेगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता। जब वो दोनों घर पहुंचते हैं तो जॉडी फ़ोन को उठाकर उसके पिताजी के रूम में लेके जाता है, जहाँ पे उसके फादर बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं कि जॉडी ने आखिर में फ़ोन को ढूंढ ही लिया। फिर जॉडी किचन में जाता है और फ़ोन के लिए मिल्क लेके आता है, उसको वह अपनी उंगलियों से पिलाता है और जिस पे जो फ़ोन होता है वो काफ़ी अच्छा उसको लग रहा होता है, वो दूध पी रहा होता है। जो लास्ट में दूध मतलब वो जो पी रहा होता है वो इतना खुश होता है कि वो अपने हूफ्स पैर में जो लगे होते हैं एनिमल्स के वो हिलाता है, अपनी टेल आगे पीछे करता है, दूध सारा ख़त्म कर देता है। तो ये थी इस कहानी की स्टोरी। I hope कि आपको समझ आ गई हो।